ओके, सो जो poem अभी हम करने वाले हैं उसका नाम है A Dream Within a Dream. हाँ, एक सपने के अंदर सपना है ना, A Dream within within a Dream, और इसे लिखने वाले हैं EDGAR ALLAN POE। <coughs> ओके, सो हम स्टार्ट करते हैं। अ, जो ये जिसका फॉर्म है वो I guess पहले एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह, ग्यारह लाइन का फर्स्ट है and I guess thirteen line का इसके बाद वाला है ना, दो स्टैंजा ही है। ई एम्बिक, ई एम्बिक ट्राईमीटर हमें देखने को मिलता है काफ़ी जगह, है ना। poem के अंदर एक जो लवर है, वो अपने, एक, एक पर्सन अपने लवर से दूर जा रहा है ना, तो वो दूर जाते हुए ये जो पूरा कन्वर्सेशन है ये वो करता है ना। <clears throat> सो स्टार्ट होता है, take this kiss upon the, upon the brow and in parting from you now thus much let me avow you are not wrong who deem that my days have been a dream. तो मतलब है कि गुड बाय किस वो कर रहा होता है अपने लवर को, वो कह रहा होता है कि ये किस लो अपनी ब्रो के ऊपर, मतलब अपने आ, माथे पे ये किस लो, और वो उसे किस करता है और कहता है कि and in parting from you now, और अब जब मैं तुमसे ये दूर जा रहा हूँ ना, मैं जब तुमसे पार्ट कर रहा हूँ, मैं तुमसे दूर जा रहा हूँ, दस मच let me अवाउ, इतना मुझे रिवील करने दो, इतना मुझे बोलने दो, है ना, इतना मुझे मान लेने दो, कंफर्म कर लेने दो। You are not wrong, तुम, तुम गलत नहीं हो। Who deem that my days have been a dream, जो ये मानते हो, तुम जो ये मानते हो कि मेरी जो दिन है, ये जो अब तक मेरा जो, जो भी हम लोगों के बीच में था, जो भी हमारा रिलेशनशिप था, ये एक ड्रीम है, जो तुम ये मानते हो, ये लाइक तुम भूल नहीं मानते हो, है ना, तुम रॉन्ग नहीं हो, है ना। येट, तो बेसिकली जो ये पर्सन है ये कहता है कि अपने लवर के बारे में ये कहता है कि इसके लवर को ये लगता है कि जो उनका रिलेशनशिप था वो अब तक का एक ड्रीम था, है ना, जो भी हुआ अब तक वो एक ड्रीम था, है ना, कि जो भी इस स्पीकर ने टाइम स्पेंड किया है वो सब एक सपना है। Yet if hope has flown away in a night or in a day, in a vision or in none, is it therefore the less gone? All that we see or seem is but a dream within a dream. तो इसके बाद एक रिटोरिकल क्वेश्चन है। तो जो poet है, नरेटर है, वो कहता है कि yet if hope has flown away, है ना, कि अगर मेरी ज़िंदगी से होप चला जाए। देखिए ये जो नेक्स्ट जो फोर लाइन्स है ये बहुत ही, बहुत ही कंफ्यूजिंग है इन अ वे, है ना, तो आपको ये अच्छे से समझना है। तो अब तक बातें हो रही थी कैसे जो आपकी ज़िंदगी है वो एक ड्रीम है। अगर आप लोगों ने मैट्रिक्स देखा है ना, मैट्रिक्स देखा है तो आपको पता ही होगा मैट्रिक्स के अंदर कैसा होता है कि जैसे कि आप, आप जैसे कि आप एक ड्रीम में जी रहे हैं। आप फॉर एग्जांपल हमारा एक प्रेजेंट लाइफ ही ले लीजिए ना, प्रेजेंट लाइफ हो सकता है एक सिमुलेशन है ना, सिमुलेशन मतलब हो सकता है एलियंस ये सिमुलेट कर रहे हैं ना, कि हम लोग सिमुलेशन के अंदर जी रहे हैं, ऐसा हो ही सकता है ना। आप कंफर्म करने के लिए आप कहाँ तक ही जाएंगे, है ना, तो हो सकता है देयर इज़ अ गुड पॉसिबिलिटी कि एक सिमुलेशन है ना। तो ये एक ड्रीम है आपके ड्रीम के अंदर। फॉर एग्जांपल आप जब सपना देखते हैं तो जब सपना आप देखते हैं देखते हैं तो वो सच ही लगता है, है ना। सपने के अंदर आपको थोड़ी ना पता हो, पता होता है कि ये सपना है ना, तो आपको सही वो उस मोमेंट में है ना, उस प्रिसाइज मोमेंट में आपको वो सच ही लगता है। जब आप सपने से निकल आते हैं तब आपको पता चलता है कि अच्छा वो तो सपना था। तो क्या पता ये भी एक सपना हो, है ना, ऐसा हो ही सकता है, अप फॉर आर्ग्यूमेंट है ना। तो इतना तो अब तक अब तक का था। बट देन आगे जो हमारा नरेटर है वो कहता है yet if hope has flown away, कि अगर मेरी ज़िंदगी से होप होप है वो चला गया है ना, वो दूर चला गया, भले ही इन अ नाइट और इन अ डे, भले ही वो रात को जाए, यू नो, रात को आपका होप चला गया ना, या फिर दिन को आप, आपका होप चला गया। समझिए कि आप रिलेशनशिप में है ना और आपका रिलेशनशिप का टूट रहा है, अब क्या फ़र्क पड़ता है कि वो दिन में टूट रहा है कि रात में टूट रहा है ना। इन अ विजन और इन नन, या फिर वो सपने में टूट गया ना, भले ही जैसे कि इससे पहले लवर ने कहा कि एक सपना है ना, तो भले ही वो सपना ही क्यों ना हो, है ना, सपना हो या सपना ना हो, जो होप है अगर वो पास हो गया, अगर वो चला गया, is it therefore less gone? तो आ, ये इससे समझिए कि समझिए आप अपने सपने में थे, है ना, और सपने के अंदर और जो आपका सपना है वो ये है, थोड़ी देर के लिए इमेजिन कर, कर लीजिए कि हमारा जो ये लाइफ है ये एक सपना है ना। अगर ये एक सपना है तो आपके जो होप्स है, आपके जो ड्रीम्स है, वो क्या कोई कम इंपॉर्टेंट है, है ना। आप जो आप अगर यू नो poet बनना चाहते हैं या फिर आपके आपके पास आपका एक लव इंटरेस्ट है, आप उनसे प्यार करते हैं ना, तो क्या आपका प्यार कम हो गया जस्ट बिकॉज ये एक सपना है? नहीं ना। आपका जो होप है, आपके जो ड्रीम्स है, क्या वो क्या वो क्या वो एनी लेस लेस इंपॉर्टेंट है जस्ट बिकॉज ये एक सपना है या ये एक सिमुलेशन है? नहीं ना। तो वही हमारे poet यहाँ पे कहना चाहते हैं कि कि अपने लवर से वो कहते हैं कि इट्स ओके, इट्स ओके कि अगर आपको लगता है कि ये सब एक ड्रीम है, बट जस्ट बिकॉज ये ड्रीम है डजेंट मीन मेरा जो होप है, मैं जो मेरा जो ये प्यार है, ये जो रिलेशनशिप है, ये एनी लेस इंपॉर्टेंट है ना। तो वही कह रहे होते हैं कि if hope has flown away, है ना, कि अगर होप चला जाए, रात में जाए या दिन में जाए, मेरे विजन में, मेरे सपने में जाए या सपने के बिना ही चला जाए ना, असलियत में चला जाए, कोई फ़र्क नहीं पड़ता है ना। इससे मेरा जो ये ये जो होप है ये कोई लेस कम नहीं हो जाएगा ना, it will it will therefore the less gone. ऐसा नहीं कि कुछ कम मेरा चला गया है ना, जाएगा तो मेरा पूरा पूरा ही है ना, बिकॉज यही मेरे लिए मेरे लिए सब कुछ था। ड्रीम होगा आपके लिए बट मेरे लिए तो सब कुछ है, तो मेरा यहाँ से गया मतलब सब जगह से गया, भले ही ये ड्रीम ही क्यों क्यों ना हो। तो आई होप कि आपको ये समझ में आया है ना। फॉर एग्जांपल अभी अब समझिए कि यू नो किसी हायर बीइंग के लिए तो यही आपका जो ये लाइफ है कितना इंपॉर्टेंट होगा। फॉर एग्जांपल आपके लिए एक चींटी का लाइफ कितना इंपॉर्टेंट होता है, कितना ही है ना, उसे मसल दो या उसे उसके ऊपर पानी डाल दो उसके एंट हिल के अंदर, आपके लिए कोई कुछ बिगड़ेगा नहीं है ना, बट उसके लिए उसकी पूरी दुनिया उजड़ गई। सो, उसके जो होप्स थे, उसके जो ड्रीम्स थे, वो कोई लेस इंपॉर्टेंट नहीं है आपके लिए होंगे, बट उसके लिए, उसके अपने लिए वो तो पूरा उसका दुनिया उजड़ गया है ना। तो यही बताने की यहाँ पे कोशिश की जा रही है। All that we see or seem is but a dream within a dream.
तो, तो कहा जा रहा है कि जो भी आप देख रहे हैं no, all that we see, जो भी हम देख पा रहे हैं और जो भी हमें लग रहा है no, what it's, what seems is but a dream within a dream, ये सब एक ड्रीम है एक और ड्रीम के अंदर, है ना। सो बेसिकली आप रियलिटी नहीं बता सकते कि क्या जो ये है वो सच में है या नहीं है, बट इससे फ़र्क नहीं पड़ता है ना। ये ड्रीम हो तो भी क्या, ये ड्रीम हो, नहीं हो तो भी क्या, आपके लिए तो ये रियल है ना। आप जैसा फील कर पा रहे हैं वो रियल है, भले ही दुनिया के लिए, भले ही एक और हायर बीइंग के लिए वो असल में हो या ना हो, है ना। एक चींटी को कोई फ़र्क नहीं पड़ना चाहिए, एक, एक चींटी को कोई फ़र्क नहीं पड़ना चाहिए कि उसकी जो दुनिया है वो मेरे लिए कितनी इंपॉर्टेंट है या वो अमेरिका के प्रेसिडेंट के लिए कितना इंपॉर्टेंट है ना। उसकी, उसके फीलिंग्स मैटर करते हैं ना। सो उसके लिए उसके होप्स, उसके ड्रीम्स, उसका लवर, उसका, उसका यू नो, अ, अ, खाना लाना, ये उसके लिए इंपॉर्टेंट है, उसके लिए ये, अ, वर्थ वाइल है ना। और इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि मुझे क्या लगता है, किसी और को क्या लगता है, ब्ला ब्ला ब्ला, है ना। You got that? जो नेक्स्ट हमारा स्टैंजा है वो है I stand amid the roar of a surf tormented shore and I hold within my hand grains of the golden sand. How few yet how they creep through my fingers to the deep while I weep, while I weep. O God, can I not grasp them with a tighter clasp? O God, can I, can I not save one of one from the pitiless wave? Is all that we see or seem but a dream within a dream. तो यहाँ पे जो हमारे, अ, पर्सन है, जो हमारे poet है, ये एक शोर, ये एक, अ, न-, किनारे में है ना, समुद्र, समुद्र के किनारे में है वो, आप बीच कह सकते हैं, वो बीच पे है, है ना, शोर पे है, और वो वहाँ पे कुछ कोशिश कर रहे हैं ना। क्या कोशिश कर रहे हैं? वो एक तिनका, यू नो, जो ये जो, अ, सैंड का, सैंड का एक ग्रेन है ना, सैंड का एक तिनके को बचाने का ट्राई कर रहे हैं ना। फॉर एग्जांपल, आप जब सैंड को अपने हाथ में लेते हैं और मुट्ठी अपना जो है, जो अपना ग्रास्प है वो बहुत टाइट कर लेते हैं, तो क्या होता है, धीरे धीरे जो सारे के जो, जो भी सैंड आपने पकड़ रखा था वो सब हाथ से फिसल जाता है ना, सब निकल जाता है। जितना टाइट पकड़ेंगे उतना ही टाइटली वो निकल जाएगा ना, वो आपके हाथ से चला जाएगा, गिर जाएगा। तो वही कह रहे हैं, I stand amid the roar of a surf tormented shore, कि मैं एक ऐसे शोर पे, अ, ऐसे, ऐसे एक समुद्री किनारे में, किनारे पे हूँ जहाँ पे पानी की आवाज़ आ रही है ना, जहाँ पे जो वेव्स हैं वो टॉर्मेंट करती है, टॉर्मेंट मतलब वो दुख देती है, अ, ल-, जो, जो हमारा बीच है, जो हमारा शोर है उसे, है ना। पानी की जो एक लहर है वो आती है और सब कुछ बहा के लेके चली जाती है ना, जो हमारा बीच है उस पर जो सैंड है उसको उनको बहा के लेके चली जाती है। सो वो टॉर्मेंट कर रही है ना, समझिए वो आती है और वो यू नो धड़ाम से, अ, क्या बोलते हैं, जो बीच है उसके ऊपर जाती है, पत्थरों पे टकराती है, अ, जो भी सैंड वहाँ पे है उनको वो लेके दोबारा पानी में चली जाती है। सो ये टॉर्मेंट कर रही है ना, वे दुख दे रही है लैंड को, इस तरह से आप देखिए ना। सो वो एक ऐसे जगह पे है जहाँ पे शोर है ना।
एंड वो कह रहे हैं and I hold within my hand, और मैं अपने हाथ के अंदर, है ना, हाथ के, हाथ से होल्ड कर रहा हूँ कुछ। क्या होल्ड कर रहे हैं वो? Grains of golden sand, gold colour का सैंड। सी गोल्ड कलर बोला गया है बिकॉज सनलाइट पड़ रहा है, है ना, तो गोल्ड कलर का जो ये सैंड है इसके ग्रेन्स, इसके, इसके, इसके छोटे छोटे कण, है ना, मतलब जब भी आप, अ, सैंड को पकड़ते हैं तो ऑब्वियस सी बात है, अ, उसके छोटे छोटे जो, अ, कण होते हैं वो आप उन्हें पकड़ रहे होते हैं ना, एक साथ वो पूरा का पूरा, अ, आपको लगता है कि, अ, सैंड है ना। सो, वो ये गोल्डन सैंड जो है, गोल्ड कलर का जो सैंड है, उसको पकड़ते हैं। How few yet how they creep through the through my fingers to the deep. तो वो कितने कितने कम है ना, बहुत ही कम मैं उठा पाता हूँ ना, येट वो मेरे हाथ से कैसे ना कैसे निकल जाते हैं, क्रीप कर जाते हैं ना। क्रीप मतलब बहुत ही धीरे धीरे, बहुत ही बिना कोई आवाज़ करके निकल जाना है ना, बिना कोई सस्पेशन क्रिएट किए, तो वो निकल जाते हैं। थ्रू माई फिंगर्स, मेरे हाथों से, मेरे हाथों के बीच से, वो उंगलियों के बीच से वो निकल जाते हैं टू द डीप, है ना, वापस जहाँ पे वो थे। While I weep, while I weep. See अब ये जो पर्सन है ये ट्राई क्या कर रहे हैं, ये ट्राई कर रहे हैं कि किसी एक को मैं रोक लूँ, है ना, किसी एक को मैं बचा लूँ, कोई तो मेरा अपना हो, है ना। ये इन अ वे ये ये कर रहे हैं कि कोई तो मेरा अपना हो, कोई तो मेरे लिए यहाँ पे हो। सभी जो लोग हैं वो इस चीज़ से सफ़र करते हैं। हम सब कोई ऐसा पर्सन खोज रहे हैं जो, जो सिर्फ हमारा हो, जो सिर्फ हमारे लिए हो, है ना, जो हमारी बात सुने, हमें, हमें, हमें अंडरस्टैंड करे। तो ये जो पर्सन है वो उनका भी यही स्ट्रगल है, है ना। वो भी यही बोल रहे हैं while I weep, while I weep, कि मैं रो रहा हूँ, रो रहा हूँ, मैं रोकने का, मैं किसी को बचाने का ट्राई कर रहा हूँ, किसी को अपने हाथ में रखने का ट्राई कर रहा हूँ, बट देन सब के सब निकल जा रहे हैं ना, कुछ नहीं बच रहा। ये सब एक अंत में मैं अकेला, मैं अकेला ही खड़ा रहता हूँ। ओ गॉड कैन आई, और फिर वो भगवान से काइंडा ये क्वेश्चन कर रहे होते हैं, O God can I not grasp them, क्या मैं उन्हें पकड़ नहीं सकता, क्या मैं उन्हें होल्ड नहीं कर सकता, विद अ टाइटर क्लास्प, अगर मैं अपना जो मुट्ठी है वो टाइट कर लूँ और, और ज़ोर से दबाऊँ, है ना, तो क्या मैं तब भी उनको रोक नहीं पाऊँगा। अब देखिए ये तो एक मिसकॉन्सेप्शन है ना। मिसकॉन्सेप्शन ये है कि आप अगर किसी को और, आप अगर आप रिलेशनशिप में है ना, और आप और मेहनत करें और मेहनत करें, कोई पर्सन जाना चाहता है और अगर, अगर आप और मेहनत करें, है ना, आप सोचे कि नहीं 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 मैं अगर और एफर्ट डालूंगा तो शायद से रुक जाए, शायद से रुक जाए, और होता क्या है कि वो पर्सन सोचता है कि नहीं, मतलब कि जो वो पर्सन है वो और जल्दी चला जाता है ना। आपको काइंड ऑफ फ्रीली छोड़ना होता है ना, आपको अपने पार्टनर को फ्री छोड़ना होता है, यू नो, कि, कि थोड़ा टाइम वो अपने साथ स्पेंड करे, थोड़ा अपना फिगर आउट करे, इंस्टेड ऑफ फोकसिंग कि इसे कैसे रोका जाए, आप उसे फ्रीली घूमने दो, है ना। फॉर एग्जांपल यही हम लेते हैं कि एक बर्ड के, बर्ड के केस में अगर आप एक बर्ड लेके आएंगे और उसे केज में बंद कर देंगे, जिस दिन आप केज खोलेंगे ना, पाँच महीने आठ महीने वो भाग जाएगा वहाँ से, है ना। वो कंडीशन हो सकता है बट देन इवेंचुअली वो अपना फ्रीडम में भाग जाएगा। वही अगर एक बर्ड लाएंगे और आप उसको केज में बंद नहीं करेंगे, है ना, खुला छोड़ देंगे, तो क्या करेगा वो, थोड़ा वो, वो यहाँ वहाँ घूमेगा, वो अपना फ्रीडम का मज़ा लेगा, बट आपके पास रहेगा। क्यों? क्योंकि आपने उसको बढ़ने का, खुलने का, है ना, फ्रीडम एक्सपीरियंस करने का मौका दिया है ना।
सो, ये एक और चीज़ है। तो हम क्या करते हैं, तो यहाँ पे जो poet है वो इतना अपने आप में दुखी है कि वो और ज़ोर से टाइटली पकड़ना चाहता है ना, वो और टाइटली पकड़ना चाहता है, और इस टाइट जितना वो टाइट करता जाता है उतना ही वो रेत जो है वो फिसलता जा रहा है। तो वो भगवान से यही बोल रहा होता है कि ओ गॉड, क्या मैं और टाइट और टाइट अपना ग्रिप नहीं कर सकता क्या, you know, okay, O God can I not save one of the one from the pitiless wave, pitiless wave. तो वो कहता है कि क्या मैं एक को भी नहीं बचा सकता इस वेव से, जो, जो रे, जो पानी आने वाला है ना, जो समुद्र का वेव आने वाला है, क्या मैं उससे एक भी ग्रेन को, एक भी सैंड के ग्रेन को बचा नहीं सकता? अब ये वो बोल रहा होता है, यू नो, भगवान से, is that is all that we see और seem but a dream within a dream. क्या सब जो हम देखते हैं या जो हम समझ पाते हैं, हमें प्रतीत होता है, क्या वो सभी ड्रीम है एक और ड्रीम के अंदर, है ना। जो हमारा यहाँ पे एक सेंटेंस गया कि क्या मैं बचा नहीं सकता किसी को इस पिटीलेस वेव्स, वेव से, तो देखिए इसके ऊपर अगर आप थोड़ा सा सोचें तो ये एक और काइंड मिसकॉन्सेप्शन है जो, जो हमें नहीं करना चाहिए ना। uh, हमें लगता है कि हम सामने वाले को बचा रहे हैं ना। इमेजिन कीजिए आपका एक पार्टनर है ना, और आपको लगता है कि मुझे पता है कि इसको क्या करना चाहिए, इन पर्सन, मेरे पार्टनर को क्या करना चाहिए ना। आप उसके ऊपर अपने ही आइडियाज़ अपना रहे होते हैं कि आपको बेटर पता है कि उनके लाइफ में क्या करने से उन, उनका लाइफ ठीक हो जाएगा, है ना। बट ये आपको नहीं करना चाहिए। फॉर एग्जांपल इस poem में जो, जो हमारा नरेटर है उसे ऐसा लग रहा है कि वो ग्रेन्स को बचाने का ट्राई कर रहा है वेव से, बट ज़रूरी नहीं है ना। ज़रूरी नहीं है कि जस्ट बिकॉज हमारे नरेटर को ये लग रहा है कि वेव्स जो हमारा सैंड है उसे बचाने की ज़रूरत है वेव से, डजेंट मीन कि वेव को, जो सैंड है उसे रियली बचना है वेव से ना। उसके लिए में भी वेव एक खतरे वाला चीज़ नहीं है, उसका पर्सपेक्टिव डिफरेंट हो सकता है। उसी तरह आपका जो पार्टनर है उसका भी पर्सपेक्टिव डिफरेंट हो सकता है ना। ज़रूरी नहीं है कि जो आप एग्जैक्टली सोच रहे हैं कि ये करने से उसका लाइफ ठीक हो जाएगा वो भी यही सोचे, हो सकता है उसका पर्सपेक्टिव थोड़ा डिफरेंट हो। सो आपको काइंड ऑफ फ्लेक्सिबिलिटी देनी होती है, आपको अंडरस्टैंड करना पड़ता हो पड़ता है कि उसका भी अपना लाइफ है, उसके भी अपने चॉइसेस है, ड्रीम्स है ना। सो इंस्टेड ऑफ आप उसको, आप उसके ऊपर कोई डिसीजन थोपिए, आप अपने आप में कोई चीज़ ट्राई कीजिए जो उसे पसंद ना हो, आप उसे रहने दीजिए, है ना, जैसा वो एग्जिस्ट करना चाहता है, जैसे वो रहना चाहता है। और इससे हुआ क्या कि आपका रिलेशनशिप जो है वो और ब्यूटीफुल बन के आएगा, बिकॉज आपने इसमें फ्रीडम अलाउ किया है। uh, ये थोड़ा सा मुश्किल है बिकॉज आपको आपका परफेक्ट नरेटिव नहीं मिलेगा जैसा आप सोच रहे थे कि पार्टनर होना चाहिए, बट पार्टनर ऐसे ही होते हैं ना, आपको भी फ्लेक्सिबल होना पड़ता है। सो ये रहा हमारा बहुत ही अच्छा जो हमारा poem है, लिखने वाले हैं EDGAR ALLAN POE और नाम है A Dream Within a Dream. I hope कि आपको अच्छे से समझ में आया होगा। Thank you.